और अब बात jharkhand की। अपनी पाँच सूत्री मांगों को लेकर jharkhand प्रदेश विद्यालय रसोईया संयोजिका संघ आज मुख्यमंत्री आवास तक न्याय मार्च निकालेंगी, जिसके लिए प्रदेश भर से रसोईया संयोजिका ranchi के मोरहाबादी मैदान में एकत्रित हो रही हैं, जिसके बाद यहां से मुख्यमंत्री आवास तक न्याय मार्च में शामिल होंगी। रसोईया संयोजिका संघ की महिलाओं का कहना है कि राज्य सरकार के प्रतिनिधि गिरिडीह विधायक सुदिव्य सुदीप कुमार सोनू और दिवंगत शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो के साथ विगत 24 सितंबर 2022 को संघ की वार्ता हुई थी, जिसमें हमारी मांगों पर जल्द विचार करने का आश्वासन दिया गया था, लेकिन अभी तक हमारी मांगों पर राज्य सरकार की ओर से कोई पहल नहीं की गई है, जिसके कारण आज न्याय मार्च निकाला जा रहा है। सरकार यदि नहीं सुनती है तो मानसून सत्र के दौरान विधानसभा के सामने भी प्रदर्शन किया जाएगा। इनकी मुख्य मांग है मानदेय सुनिश्चित हो, सभी कर्मियों का बीमा किया जाए, साल में दो बार परिधान दिया जाए और बकाया पैसों का भुगतान जल्द से जल्द किया जाए।
2022 में आंदोलन किए थे और हमारी मांग जो है वो jharkhand प्रदेश विद्यालय रसोईया संयोजिका अध्यक्ष संघ की मांग जो है सरकारी विद्यालय में जो मिड डे मील में काम कर रही है, हमारी मांग है पांच सूत्री मांगों मांग जो थी उस पर सहमति सरकार की बनी हुई थी माननीय शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो जी के पहल पर और हमारे सुदीप कुमार सोनू जी के पहल पर। वो कहे थे कि आपकी मांगे जो है जायज है, आपकी मांगों को लागू कर दिया जाएगा, अप्रैल माह से आपको लागू हो जाएगा। हमारे शिक्षा मंत्री की आकाशमय मृत्यु हो जाने के कारण हमारी मांगों पर भी सहमति नहीं बनी और हमें लागू नहीं किया गया।
और ranchi से संवाददाता संदीप इस वक्त हमारे साथ लाइव जुड़ गए हैं। संदीप, इन पांच सूत्री मांगों को लेकर रसोईया आज प्रदर्शन कर रही हैं, क्या तस्वीरें और कितनी रसोईया यहाँ इस वक्त मौजूद है, इनकी क्या मांग है, बातचीत कीजिए।
जी, रसोईया और संयोजिका संघ अपनी आज पांच सूत्री मांगों को लेकर मुख्यमंत्री का जो आवास है वहां पे न्याय मार्च निकालने वाले हैं और राज्य भर से जो संयोजिका है वे अब राजधानी ranchi के मोरहाबादी मैदान में जुटने लगे हैं और कह सकते हैं लगभग 12 से 1 बजे के बीच मोरहाबादी मैदान से रसोईया संघ के जितनी भी महिलाएं हैं वे निकलेंगी और कहीं ना कहीं इनकी जो चिर लंबित मांगे हैं वो एक तो सबसे पहले कि इनको एक उचित मानदेय की मांग कर रहे हैं, वहीं जो बीमा कर्मचारियों को कराई जाती है उस बीमा कराने की भी मांग कर रहे हैं। दूसरा, जो लंबित पूरा जो जो पैसे इनकी भुगतान नहीं हुए हैं पिछले वर्षों की, उन पैसों की जल्द से जल्द भुगतान करने की मांग कर रहे हैं। इनका कहना है कि पिछले साल जो स्वर्गीय जगन्नाथ महतो जब जीवित थे, शिक्षा मंत्री थे, उनसे वार्ता हुई थी और कहीं ना कहीं उनसे जो आश्वासन मिला था कि अप्रैल माह से इनको एक उचित मानदेय मिलेगा, पर उनके निधन के बाद कहीं ना कहीं वह मामला वहीं पे लटक गया और उसके बाद सरकार की तरफ से इस पे कोई भी पहल नहीं की गई है। रही वजह है कि आज राज्य भर की जो संयोजिका हैं वे पहुंची हैं राजधानी ranchi के मोरहाबादी मैदान और 12 से 1 बजे के बीच में वहां से वे मुख्यमंत्री आवास तक न्याय मार्च निकालेंगी। और उन्होंने साफ कहा है कि यदि पांच सूत्री मांगों पर विचार नहीं होता है सरकार की तरफ तो आगे आने वाले जो मानसून सत्र है उस मानसून सत्र के दरमियान वे विधानसभा के बाहर भी protest करने का काम करेंगे। जी।
बिल्कुल संदीप, आप हमारे साथ बने रहिए, अगली खबर पर भी आपसे अपडेट लेंगे।